आज का हमारा टॉपिक है खुशी। खुशी एक गुण है, एक शक्ति है, जिसकी अहम भूमिका हमारे जीवन में होती है। जीवन एक प्रभु का दिया हुआ उपहार है, जो हम हर मनुष्य आत्माओं को मिला है। हमारे जीवन का मूलतः लक्ष्य यही होता है, हमारा जीवन संपन्न हो, सुखदाई हो, आनंदमयी हो, आदर्श हो। परंतु कई बार सारे प्रयत्न करने के बावजूद भी हम इन बातों से, इन प्राप्तियों से वंचित रह जाते हैं। और फिर जब अपने जीवन को टटोलते हैं, अपने दिल दर्पण में झांकते हैं, तो हमें महसूस होता है कि अपने जीवन में इन सारे साधनों, सुविधाओं के पीछे जो हम भाग रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ चीज वस्तुओं का अंबार है। ऐसी स्थिति में जीना एक चुनौती बन जाता है। लेकिन जिसकी तलाश हमारी अंतर आत्मा को है, जो एक संवेदना है, एक शक्ति है, एक महसूसता है, एक गुड फीलिंग है, जिसे हम खुशी का नाम देते हैं। हमें अपने जीवन में जब भी किसी चीज़ वस्तु की प्राप्ति होती है, जीवन में सुख मिले तो भी हम खुश होते हैं, जीवन में गहरी शांति मिले तो भी हम खुश होते हैं, जीवन में आनंद मिले, प्यार मिले, सम्मान मिले, ये सारी प्राप्तियां हमें खुशी देती हैं। या यूं कहें कि हमें जीवन में जो भी प्राप्ति होती है उन सब का सार, आधार खुशी है। और खुशी का स्रोत हम स्वयं ही हैं, क्योंकि मनुष्य अपना मित्र भी स्वयं होता है और अपना शत्रु भी स्वयं ही होता है। हमारी खुशी हमारे ऊपर ही डिपेंड करती है, क्योंकि हम अपने जीवन में इन अनुभवों को अनुभव करने के लिए नाना प्रकार के कर्म करते हैं। गीता में लिखा गया यह श्लोक कर्म के ऊपर बहुत ही प्रसिद्ध है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल हेतुर्भो मार्ते संगोत्स कर्मणि। अर्थात कर्म हमारे अधिकार में है, और फल प्रभु के हाथ में है। परंतु जब हम श्रेष्ठ कर्म करते हैं, सत्कर्म करते हैं, पुण्य कर्म करते हैं, सुकर्म करते हैं, तो ये कर्म करने के पश्चात हमें इसके फल को सोचने की, समझने की या उसके पीछे कोई भी पश्चाताप करने की आवश्यकता नहीं होती। अर्थात हम अपने कर्मों पर ध्यान दें, ये कर्म ही हमारे जीवन में खुशियों का भंडार लेकर आते हैं, जिसके लिए कुछ एक बातों के ऊपर ध्यान देना आवश्यक है। सबसे पहली बात है कि हम खुद से प्यार करना सीखें, क्योंकि हम इस पूरी सृष्टि, इस पूरी कायनात में एक यूनिक पीस है। हर मनुष्य आत्मा का भाग्य अलग है, उसके संस्कार अलग हैं, उसके कर्म अलग हैं और इन सब के अलग-अलग होने के कारण हम अपने आप को जान पाते हैं। जब हम खुद से प्यार करना सीखते हैं, अपनी अंतर आत्मा को जानते हैं, अपनी विशेषताओं को पहचानते हैं और उन विशेषताओं को पहचान कर कर्म करते हैं, जिससे हमारे आत्मबल का सृजन होता है। और जितना मनुष्य का will power create होता है, उसकी इम्यूनिटी लेवल बढ़ती है, उतना ज़्यादा हमारे जीवन में खुशी जागृत होती है। दूसरी बात, हम अपने जीवन में हमेशा पॉजिटिव थॉट्स ही क्रिएट करें, क्योंकि कहावत है, as you think so you become. हम जैसा सोचते हैं हम वैसा ही बन जाते हैं। हम जो भी थॉट्स क्रिएट करें वो पॉजिटिव हो, प्योर हो, एनर्जेटिक हो। इसके लिए विज्ञान में एक बहुत अच्छा उदाहरण है। एक बार वैज्ञानिकों ने जल के ऊपर परीक्षण किया। दो जार लिए, एक जार के ऊपर लिखा I love you और दूसरे जार के ऊपर लिखा I hate you, और स्कूल के बच्चों को कहा कि जोर जोर से चिल्लाकर ये बात उस जार के सामने कहनी है। एक महीने के परीक्षण के बाद पाया गया कि जिस जार के ऊपर लिखा गया था I love you, उसके अंदर बहुत सुंदर क्रिस्टल्स बन गए थे और वो पानी बिल्कुल खराब नहीं हुआ था। और जिस जार के ऊपर लिखा हुआ था I hate you, वो पानी धीरे धीरे खराब हो रहा था। कहने का भाव इतना है कि जब जल के ऊपर, एक सिंपल वाटर के ऊपर हमारे थॉट्स का इतना प्रभाव पड़ता है, तो मेडिकल साइंस ये कहता है कि हमारी बॉडी में 70% वाटर लेवल है, तो हमारे थॉट्स का प्रभाव हमारे शरीर पर कितना पड़ता होगा, हमारे थॉट्स, हमारे संकल्पों का प्रभाव दूसरों के शरीर के ऊपर कितना पड़ता होगा। तो अगर हम अपने जीवन की खुद के लिए या दूसरों के लिए जितना प्योर और पॉजिटिव थॉट क्रिएट करते हैं, उतना हमारे जीवन सुखदाई, आनंदमयी होता है, जिससे हमें खुशी की प्राप्ति होती है।
फिर हम अपने जीवन में कभी भी दूसरों के साथ कंपैरिजन ना करें, क्योंकि जब हम ये तुलनात्मक जीवन शैली अपनाते हैं तो इस तुलनात्मकता में हम अपने जीवन की खुशी को खो देते हैं और वहाँ जन्म होता है ईर्ष्या का, घृणा का, नफरत का। इसलिए तुलनात्मकता से बचें, क्योंकि कहा भी गया है, जिंदगी अपने कंधों पर जिया करती है, जिंदगी अपने कंधों पर जिया करती है, दूसरों के कंधों पर तो जनाजे निकाले जाते हैं। अर्थात कभी भी दूसरों के विचारों या दूसरों के मनमत पर हमारी जिंदगी डिपेंड नहीं करती है। दूसरों के साथ कभी अपनी तुलना ना करें। हम यूनिक पीस हैं, हमारा कर्म, हमारा भाग्य अलग है। मेरे जैसा पार्ट प्ले इस पूरे यूनिवर्स में कोई नहीं कर सकता है। फिर अपने जीवन में कभी भी अहंकार का भाव ना लाएं, क्योंकि अहंकार हमारे विवेक का हनन कर देता है। जब हमारे अंदर अहंकार का भाव आता है तो यह पतन की सीढ़ी कही जाती है, क्योंकि जब भी हमारे भीतर अहंकार का भाव आता है तो हम दूसरों को हमेशा नीचे दिखाने की भावना रखते हैं। कहा गया है कि तूफान ज़्यादा हो तो कश्तियाँ डूब जाती हैं और अहम ज़्यादा हो तो हस्तियाँ डूब जाती हैं। एक उदाहरण के रूप में हम समझेंगे, जब कोई व्यक्ति बीमार होता है तो बीमारी की अवस्था में उसे हम हमेशा सॉफ्ट फूड खिलाते हैं, जिससे कि वो फूड उसको अच्छी तरीके से डाइजेस्ट हो जाए। यूँ समझें कि ये जो दौर चल रहा है, ये जो समय चल रहा है, ये कलयुगी दौर है। कलयुग अर्थात कलह कलेश का युग, कला विहीन युग। और ऐसे युग में सरवाइव करने के लिए जब भी हम एक दूसरे के साथ संपर्क संबंध में आते हैं, एक दूसरे के साथ जो हमारा व्यवहार बिहेवियर होता है, हम उसमें थोड़ा सॉफ्टनेस लाएं। जब भी किसी से मिले बहुत सॉफ्ट व्यवहार करें, स्माइल और गुड वाइब्रेशंस के साथ किसी के साथ भी संबंध संपर्क में आए। इससे ये होगा कि हमारे जीवन में खुशी बरकरार रहेगी। ये खुशी हमारे जीवन में हमेशा आनंद बनाए रखेगी और हमारे जीवन में एक संतुलन बनाए रखेगी। फिर हम देखते हैं कि हमें हमेशा जीवन में दूसरों को सहयोग देना चाहिए, क्योंकि जब हम दूसरों को सहयोग देते हैं, उनके लिए शुभ भावना, शुभकामना रखते हैं, तो बदले में उनसे जो हमें रिस्पॉन्स मिलता है वो दुआएं मिलती हैं। दुआ एक पूंजी है।
जैसे हम अपने जीवन में बैंक बैलेंस रखते हैं, घर में अनाज का स्टॉक रखते हैं, मेडिसिन का स्टॉक रखते हैं, उसी तरीके से जीवन में सरवाइव करने के लिए कई ऐसे मोड़ आते हैं, कई ऐसी परिस्थितियां आती हैं जिसको फेस करने के लिए हमारे जीवन में दुआओं का स्टॉक होना, ये दुआओं की पूंजी होना बहुत ज़रूरी है। इसका बहुत अच्छा एक दृष्टांत महाभारत में है। दिखाया गया है कि जब द्रौपदी एक बार नदी में स्नान करने जा रही थी तो वहाँ पर एक साधु जी पहले से स्नान कर रहे थे। हुआ यूं कि नदी की बहती धारा में उनके वस्त्र भी बह गए। दूर खड़ी द्रौपदी इस दृश्य को देख रही थी और साधु जी अपनी लज्जा को बचाने के लिए दूर जाकर झाड़ियों में छिप गए। द्रौपदी ने इस दृश्य को देखा और अपनी साड़ी का एक टुकड़ा फाड़कर साधु जी की ओर बढ़ाते हुआ कहा कि आप अपनी इससे लज्जा की रक्षा कीजिए, और द्रौपदी वहां से चली गई। उसके बाद जब महाभारत में यह दृश्य दिखाया गया है कि जब भरी सभा में द्रौपदी का चिरहरण हो रहा था, जब उसने भरी सभा में हर किसी अपने संबंधी को पुकारा, बहुत रोया, याचनाएं की, लेकिन उसकी पुकार किसी ने न सुनी। अंततः उसने अपने आराध्य श्री कृष्ण को पुकारा और जब श्री कृष्ण ने उसके इस कर्म का फल देने के लिए सोचा तो सबसे पहले उसके खाते को टटोला। क्या द्रौपदी ने अपने जीवन में कुछ पुण्य कर्म किए हैं? क्या दुआओं का बल जमा किया है? क्या दुआओं की पूंजी है? तब उसमें श्री कृष्ण ने पाया कि उसने एक बहुत ही श्रेष्ठ कार्य किया था, क्योंकि कर्म एक बीज होता है। जिस तरह धरती में हम एक बीज डालते हैं, जिस दिन भी उसे खाद, पानी, हवा, धूप मिलती है और वह बीज अंकुरित होकर बाहर आता है, तो धरती हमें एक के बदले एक ही नहीं देती, बल्कि एक के बदले अनेक देती है। कर्म की फिलॉसफी भी कुछ इसी तरह है कि जब भी हम कोई कर्म करते हैं तो वह कर्म चाहे सत्कर्म हो या पाप कर्म हो, वो कई गुणा होकर हमारे जीवन में वापस लौट आता है। द्रौपदी के जीवन में भी यह उनका किया हुआ पुण्य कर्म कई गुणा वापस होकर लौटा और भरी सभा में श्री कृष्ण ने उनकी लाज बचाई और द्रौपदी की इज्जत की रक्षा हुई। कहने का भाव है कि जब भी हम दूसरों को सहयोग देते हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ हम करते हैं, तो बदले में उनसे जो हमें दुआएं, आशीर्वाद, ब्लेसिंग मिलती है, वो हमारे जीवन में एक पूंजी का काम करती हैं। फिर ये दुआएं हमें जीवन में खुशी देती हैं और खुशी एक ऐसा, एक ऐसी शक्ति है जो हमारे जीवन को हमेशा संतुलन में रखती है।
और हम अपने जीवन में इस खुशी को बरकरार रखने के लिए अपने जीवन में हमेशा सात्विक भोजन ही स्वीकार करें, क्योंकि शुद्ध सात्विक भोजन हमारे जीवन में, हमारे भीतर, हमारे विचारों और संकल्पों को शुद्धता प्रदान करता है, हमारे विचारों को प्योर बनाता है, एनर्जेटिक बनाता है, संकल्पों के अंदर दृढ़ता लाता है, विल पावर को बढ़ाता है। क्योंकि जब हम मांसाहार का भोजन करते हैं तो सिर्फ हम मांस का ही सेवन नहीं करते। जब एक जीव अपना प्राण त्यागता है तो उसके अंदर जो डर होता है, जो घबराहट होती है, उसके अंदर जो बेचैनी होती है, जो कराहट होती है, वो सारी संवेदनाओं का हम सेवन करते हैं, सिर्फ मांस का ही सेवन नहीं करते। और जब किसी जीव का हम सेवन करते हैं तो उसकी अंततः ये जो सारी संवेदनाएं होती हैं उसका भी हम सेवन कर लेते हैं और ये संवेदनाएं फिर हमारे भीतर जागृत होती हैं। फिर वो डर, वो चिल्लाना, वो घबराना, वो टेंशन, वो डिप्रेशन, वो सब हमारे भीतर आ जाते हैं। क्योंकि आज मेडिकल साइंस के जो भी आंकड़े हैं वो हमें बताते हैं कि आज 90% लोग सिर्फ मानसिक रोगों से पीड़ित हैं, जिसका मेडिकल साइंस के पास कोई इलाज नहीं है। कहने का भाव है कि अगर हम अपने जीवन में सात्विक भोजन करें, शुद्ध शाकाहारी भोजन करें, तो हम इन सब बातों से बच सकते हैं। क्योंकि कहा जाता है, जैसा अन्न वैसा मन, जैसा आचार वैसा व्यवहार, जैसी पानी वैसी वाणी। ये सिर्फ कहावतों की रूपरेखा नहीं है, बल्कि ये हमारे जीवन का एक जीवंत उदाहरण है। और इसे हम जितना अपनी नेचुरल, अपनी डेली लाइफ में जितना हम इसे अप्लाई करते हैं, उतना इसका बेनिफिट हमें अपनी डेली के रूटीन में दिखता है। इसलिए अपने जीवन को शुद्ध, सात्विक, प्योर बनाने के लिए हम हमेशा शाकाहारी भोजन का ही प्रयोग करें, क्योंकि आज के दौर में भी हम देख रहे हैं कि इस मांसाहार भोजन के कारण, इस नॉनवेज के कारण हमारे जीवन में कई प्रकार की ऐसी बीमारियां आ रही हैं जिसका मेडिकल साइंस के पास भी कोई इलाज नहीं है। तो इन सब से बचने के लिए शुद्ध शाकाहारी भोजन का ही उपयोग करें और अपने जीवन को बेहतर बनाएं, क्योंकि हमारा जीवन, हमारा ये शरीर जितना स्वस्थ होगा तो एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ मन का निवास होगा, और जितना मन स्वस्थ होगा उसके अंदर उतने ही प्योर और एनर्जेटिक थॉट्स क्रिएट होंगे। फिर हम अपने जीवन में देखते हैं कि हमारे जीवन में जितनी अपेक्षाएं होती हैं, जितनी कामनाएं होती हैं, जीवन उतना ही संघर्षपूर्ण बनता चला जाता है।
इसके लिए हम अपनी इच्छाओं को कम करें। इच्छाओं का कभी अंत नहीं है। हर किसी के जीवन में उसे हर प्राप्ति एक समान नहीं मिलती है। एक ही टाइम पर दो बच्चे जन्म लेते हैं। किसी बच्चे का जन्म बहुत बड़े धनाढ्य परिवार में होता है, उसे जन्म से ही बंगला, घोड़ा, गाड़ी, नौकर, चाकर सब उपलब्ध होते हैं। एक बार छींके तो दस डॉक्टर भी अवेलेबल होते हैं और उसी सेकंड किसी दूसरे बच्चे का जन्म एक फुटपाथ पर होता है, जिसे जन्म से ही वह सर्व प्राप्तियों से वंचित होता है। कहने का भाव है कि हम जीवन में एक समान हर किसी का जीवन नहीं हो सकता। इसके लिए हम अपने जीवन में हमें जो भी मिलता है हम उसमें संतुष्ट रहें और संपन्न बनें। दूसरों के साथ जब हम कंपैरिजन करते हैं, दूसरों के साथ अपने जीवन की तुलना करते हैं, एक ऐसी तुलनात्मक होड़ में हमारी जीवन शैली ढल जाती है, तो इसमें जो हमने अपने जीवन में पाया है उसे भी हम खो देते हैं। इसलिए भगवान हमें हमारे कर्मों के अनुसार सब कुछ देता है और इसलिए अपने जीवन में जो भी मिला है उसमें संतुष्ट रहें, क्योंकि संतुष्टता ही हमारे जीवन में खुशियों का भंडार लेकर आती है। इसलिए संतुष्टता को हमेशा मणि कहा जाता है। ये मणि शब्द दूसरे गुणों के साथ देखिए फिट नहीं बैठता है। हम खुशमणि नहीं कहेंगे, हम शांतमणि नहीं कहेंगे, हम सुखमणि नहीं कहेंगे, लेकिन संतुष्ट मणि कहते हैं। कहावत भी है कि जब संतोष धन आता है तो सब धन उसके सामने धूल के समान हो जाते हैं। तो अपने जीवन में संतुष्टता को धारण करें और संतुष्टता के आधार पर ही हमारी खुशियां निर्भर होती हैं। फिर हम देखते हैं हम हमेशा दूसरों को अपने द्वारा अप्रिसिएट करें, क्योंकि हम जितना दूसरों की महिमा करते हैं, दूसरों का आदर करते हैं, दूसरों का सम्मान करते हैं, उनके प्रति शुभ भावनाएं रखते हैं आगे बढ़ाने के लिए, तो उनके बदले उनके द्वारा जो हमें रिस्पॉन्स मिलता है वो बहुत अच्छा होता है। एक उदाहरण के तौर पर सुनाना चाहूँगी। एक कारीगर एक महिला के पास कार्य करता था और वो महिला बहुत हमेशा चिड़चिड़ी रहती थी, स्वभाव से, नेचुरल स्वभाव था। एक बार एक व्यक्ति ने कहा कि वो इतना स्वभाव से चिड़चिड़ी है, लेकिन एक बार तुम उसकी महिमा करके देखना, फिर इसका बहुत ही गुड रिस्पॉन्स तुम्हें मिलेगा। कारीगर ने एक छोटी सी उसके साथ मजाक के रीति ही कहा कि मैडम आप बहुत अच्छी हैं, आपने आज तक मेरा बहुत ख्याल रखा है, जबकि वो कभी उसका ख्याल नहीं रखती थी, उसे पीने के लिए पानी भी नहीं पूछती थी। वो कारीगर, वो वर्कर सारा दिन काम करता था, लेकिन कभी अपनी मालकिन से कभी किसी भी प्रकार की अपेक्षा नहीं रखता था। लेकिन दूसरे व्यक्ति के कहने पर उसने ये बात एक टोटके के रूप में यूज़ की और उस दिन सुबह सुबह ही ज्यों ही वो कारीगर मालकिन के पास पहुंचा और मालकिन ने दरवाज़ा खोला तो दरवाज़ा खोलते ही कहा, आप बहुत अच्छी हैं, और वह कहकर अपना काम करने चला गया। मालकिन जो इतना जोर से पटक कर दरवाज़ा खोलती और बंद किया करती थी, वो कुछ क्षणों के लिए ठहर गई। उसने थोड़ी देर के लिए उसकी बातों को टटोला और कहा, जिसके ऊपर मैं इतना भड़कती थी, आज उसने कितने शांत स्वभाव से कहा है। और देखते ही देखते 10-15 मिनट के अंदर ही उसके लिए चाय पानी सब कुछ भिजवा दिया। कारीगर ने तो सिर्फ एक टोटके के रूप में इसका यूज़ किया था, लेकिन उसने देखा कि सचमुच जब हम किसी के लिए दिल से शुभ भावना रखते हैं, शुभकामना रखते हैं और दो मीठे बोल भी उसके लिए बोलते हैं, तो उसका बहुत ही गुड रिस्पॉन्स हमें मिलता है। अपने जीवन में जो भी हम खुशी चाहते हैं, आनंद चाहते हैं, सम्मान चाहते हैं, प्यार चाहते हैं, और हम जानते हैं ये चीज़ें हमें किसी भी मार्केट से खरीदने से नहीं मिलेंगी, कहीं से भी मांगने से नहीं मिलेंगी। कितने भी पैसे इसके लिए खर्च किए जाएं, इसकी प्राप्ति बहुत दुर्लभ है। इसलिए हम अपने जीवन में इन चीज़ों को प्राप्त करना चाहते हैं तो पहले हम दूसरों को देना सीखें, क्योंकि देने में ही लेना छुपा होता है। जितना हम दूसरों को देते हैं उतना दूसरे भी हमें देते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि टाइम टू टाइम वो चीज़ हमें वापस मिल ही जाए, लेकिन थोड़ा देर रुक कर भी, थोड़ा समय बाद भी वो चीज़ लौट कर ज़रूर आती है, क्योंकि ब्रह्मांड का ये शाश्वत नियम है, ये साइंस का एक शाश्वत नियम है कि जो भी हम कर्म करते हैं वो कर्म कुछ समय के बाद लौट कर मेरे पास वापस आ जाता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखें, जिन प्राप्तियों की, जिन आकांक्षाओं की, जिन अपेक्षाओं की, जिन इच्छाओं की हम चाहना रखते हैं, वो हम दूसरों को देना शुरू कर दें। हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस है तो वो खुशी है। एक खुशी के लिए, एक हंसी के लिए न जाने आज लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए तैयार हैं। तो इस खुशी को अपने जीवन में अपनाने के लिए ज़रूरी है दूसरों को देना सीखें, देना शुरू करें, अपने आप ये जीवन में बढ़ता चला जाएगा।
और एक बात कि जब भी हम दिन की शुरुआत करें अपने डेली रूटीन में, सुबह उठते ही श्रेष्ठ संकल्पों के साथ उठें, क्योंकि हमारे संकल्प, हमारे विचार हमारे ऊपर सबसे गहरा प्रभाव डालते हैं। कई बार लोग कहते हैं कि पता नहीं किसकी बद्दुआ लग गई है, पता नहीं किसका चेहरा देख लिया था जो सारा दिन ही खराब चला गया। दूसरों का प्रभाव तो दो चार मिनट के बाद ही प्रभाव पड़ेगा, लेकिन अपना प्रभाव हमारी आत्मा पर, हमारे मन, विचार, संकल्प, हमारे शरीर में स्थित हर एक हार्मोन्स, एक एक कोशिका, बोन्स, नर्वस सिस्टम पर सबसे ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए जब भी सुबह उठें तो श्रेष्ठ संकल्पों के साथ उठें। ये दिन हमारे जीवन का एक नया दिन है, एक नया सफ़र है जो वापस लौटकर हमारे पास नहीं आएगा। तो जब भी उठें श्रेष्ठ संकल्पों के साथ उठें और उस प्रभु का धन्यवाद करें कि जिन्होंने मुझे ये जीवन दिया है श्रेष्ठ कर्मों के लिए। हम अपने जीवन को श्रेष्ठ कर्मों के साथ सार्थक करें, स्वयं का भी जीवन सफल बनाएं, अपने द्वारा दूसरों का भी जीवन सफल बनाएं। इसलिए आप सबों से आग्रह है कि अपनी जीवन शैली को थोड़ा सात्विक बनाएं, थोड़ा शुद्ध बनाएं, अपने जीवन के विचारों को, अपनी जीवन शैली को थोड़ा चेंज करें, थोड़ा मोल्ड करें, तो हम पाएंगे कि हमारे जीवन में जिन प्राप्तियों के लिए हम इतना संघर्ष कर रहे हैं, जिसके लिए कहा जाता है कि जीवन एक संघर्ष है, सुख की छांव तो पल भर ही नसीब होती है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अगर हम अपनी जीवन की शैली को थोड़ा विचार करके इसे बदलें और जीवन में इन बातों को धारण करें, अपने कर्म के ऊपर ध्यान दें और अटेंशन पूर्वक कोई भी कर्म करें, तो उसका फल जो मिलेगा, उसका जो रिस्पॉन्स होगा, वो बहुत गुड होगा, बेटर होगा। इन्हीं शब्दों के साथ ओम शांति।